आज मैं आपके सामने मैस का एक question लेकर आए हूँ, question क्या बोला है, find the value of x and check the solution, हमें यहाँ पर x की value find करनी है, उसके बाद हमें check भी करना है, कि जो x की values आई है, जिसको की solution भी कहते है, वो सई है कि नहीं, ठीक है, तो हमें यहाँ दो चीजे पता करनी है, तो आप देख सकते ह तो हमें यहाँ पर इस x की value find करनी है, और फिट चक करके भी देखना है, तो चलिए इस question को solve करते है, तो यहाँ पर देखे है, हमें यहाँ पर क्या दियावा है, इसमें bracket के अंदर क्या दियावा है, 2 प्लस रूट 3 और इस पर पावर x लगावा है, फिर यहाँ पर दिया है bracket के अंदर 2 माइनस रूट 3 और इस पर whole bracket लगाके पावर x देवा है, तो यहाँ पर देखे यह वाला जो time है आपका, 2 प्लस रूट 3 इस पर धियान दीजिए, चाहे आप 2 प्लस रूट 3 या 2 माइनस रूट 3, दोने में से कोई एक select कर लिजिए, तो यहाँ पर मैंने क्या क अब देखे मैं क्या करूंगी, equal to 2 प्लस रूट 3 इसको bracket के अंदर लिखी, into यह जो 1 है, इस 1 की जगह मैं 2 माइनस रूट 3 अपॉन 2 माइनस रूट 3 लिख सकती हूँ, और इनमें ब्रैके इस तरीके से लगा देजी, क्योंकि यह 2 माइनस रूट 3, 2 माइनस रूट 3 यह cancel हो और 2 माइनस रूट 3 आ रहा है, तो इनके बीच में into का साइन है, ठीक है, तो एक step क्या कीजेए, पहले इनको एक साथ इस तरीके से numerator में जो भी चीज़े है, उसको लिख लिख लिजे, फिर नीचे denominator में माइनस रूट 3, यह आपको समझ में आया, ठीक है, पेज में उपर कर तो यह बिलकुल a plus b, a minus b की फॉर्मूले में है की नहीं, और a plus b, a minus b किसका फॉर्मूला था है, मैं यहाँ पता दू, a plus b और a minus b, जो होता हो बनता a square minus b square, ठीक है, तो यहाँ पर देखे हमारा यह फॉर्मूला बनना है, तो यहाँ पर a हमारा क्या है, 2 है, तो यहाँ पर a A square, यानिके 2 square minus B square, B हमारा क्या, road 3, तो road 3 square, ठीक है, upon, नीचे denominator में क्या है, 2 minus road 3, ठीक है, तो अब देखिए क्या 2 square, 2 square 2 को 2 बार into 2 to 4 minus road 3 square, road 3 को 2 बार into 2 करेंगा, तो road 3 into road 3, 3 की बरावाएगा, ठीक है, upon 2 minus road 3, आपको समझ में है, तो 4 में से 3 क्या है, बचा, 1 upon, और डिनामेटर में क्या है, 2 minus road 3, तो हम यहाँ पर क्या लेकर चले थे, 2 plus road 3, इसी को तो हम solve कर रहे थे, यहाँ पर देखिए, मैं उपर पेज दिखा दू आपको, कि हमने यहाँ में दो जो bracket हैं, पर हमारे, इस bracket के अंदर दो टाम है, 2 plus road 3, और 2 minus road 3, तो मैंने यहाँ पर यह वाला, 2 plus road 3, इसको select किया, और इसको मैंने बताया है, कि 2 plus road 3 में मैंने क्या क्या, 1 into किया, फिर 1 के जग़ा, मैंने 2 minus road 3, upon 2 minus road 3 लिग दिया, फिर जब मैंने इसको solve किया, तो last में हमारे पास क्या आ रहा है, आप देख सकते हैं, कि यह जो 2 plus road 3 है, यह क्या है, 1 upon 2 minus road 3 के बराबर है, यह दोनों आपस में बराबर है, कैसे बराबर है, सब मैंने आपको दिखा दिया, तो हम यहाँ पर यह कह सकते हैं, कि यह जो हमारा 2 plus road 3 है, यह ब्राकेट के इंदर, इसके जगह हम क्या ले सकते हैं, इस 2 plus road 3 के जगह, इसके जगह हम लिख सकते हैं, 1 upon 3 यह हम लिख सकते हैं, तो हमारा जो question था, वो था, लो 2 plus road 3, और इस पर power x दिया वा है, PLUS, फिर क्या है, 2 minus road 3, और इस पर power क्या दिया है? X is equal to और यह बराबर दिया हुआ, ठीक है? और यह बराबर दिया हुआ तो ऐसा करने से क्या है? कि यह equation जो देख रही है न यह थोड़ा easy हो जागा तो देखिए, मैंने बता दिया कि इस 2 plus root 3 को किसके बराबर ले सकते हैं? यह किसके बराबर है? यह है, देखिए, यहाँ पर आप दे सकते हैं यह किसके बराबर है? 1 upon, तो इस 2 plus root 3 के जगा हम क्या लिखेंगे? यह लिखेंगे, 1 upon 2 minus root 3, ठीक है? तो इस 2 plus root 3 के जगा हमने यह लिख दिया है? यहाँ पर देखिए, ब्रैकेट लगा करके तो आप यहाँ पर देखिए, जरूरी नहीं है कि आप यही वाला तर्म लिखेंगे, यह वाला ही ब्रैकेट के लिखेंगे, 2 plus root 3 को बदल के लिखा है, जो कि किसके बराबर आया 2 plus root 3? वो आया है, हमारा 1 upon 2 minus root 3, आप इसको भी बदल से, दोनों में से कोई एक लिजिए, यह चाहिए इस ब्रैकेट के अंदर वाला नमबर लिजिए, चाहिए इस ब्रैकेट के अंदर वाला लिजिए, आपका हमसर सही है, आप चाहे तो आप 2 minus root 3 को बदल सकते हैं, तो समझ में आगया होगा, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, कोशन हमारा क्या था, यह था, यह हमारा कोशन है, यह हमारा कोशन था, इसमें मैंने क्या किया, 2 plus root 3, इसको मैंने जब सॉल्व किया, तो इक इसके बराबर आया, 1 upon 2 minus root 3, तो इसकी जगर मैंने यह रख दिया power x plus और यह क्या है 2 minus root 3 power x is equal to 4 ठीक है यह आपको समझ में अब देखें यहाँ पर यहाँ पर 1 upon 2 minus root 3 इस पर whole bracket लगा कि x है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि bracket जब अटाएंगे तो यह power x 1 पर भी लग जाएगा upon और फिर यह जो denominator में 2 minus root 3 इस पर भी power x लग जाएगा यहाँ पर कौनसा हम फॉर्मूला इसका रहें power and exponent का कि अगर x upon y और इस पर whole bracket लगा कि power m दिया हुआ है तो यह बराबर क्या हो जाता है यह bracket open करेंगे तो यह power x के साथ भी लग जाएगा और यही power y के साथ भी लग जाएगा यहाँ पर भी वहीं चीच किया है यह bracket खोलेंगे तो यह power x 1 पर भी लगेगा और नीचे 2 minus root 3 पर भी लगेगा यह मैंने यहाँ लगा दिया plus यह क्या है 2 minus root 3 इस पर power x equal to 4 यह आपको समझ में आया है ठीक है मैं page उपर कर रही हूँ तो 1 का power x यह तो 1 का power x तो 1 ही के बराबर होगा ठीक है तो यह 1 का power x तो 1 हो गया ठीक है upon और यह क्या है 2 minus root 3 और इस पर power क्या लगा हुआ x यह आपको समझ में है plus यह क्या है 2 minus root 3 और इस पर power x लगा हुआ equal to 4 ठीक है अब आप यहाँ पर क्या देख रहे है कि 2 minus root 3 और whole backer लगा के power x और यहाँ पर भी क्या है 2 minus root 3 और whole backer लगा के power x यह सेम है तो हम इसको let क्या माल लेते हैं a माल लेते है let a equal to 2 minus root 3 का power x माल लिए हमने तो अब यह और easy हो जाएगा तो अब देखेंगे यहाँ पर हमने क्या माना है यह क्या हो जागा 1 upon इस पूरे को हमने क्या माना है a माना है तो इसके जगा a लिखिए plus इसको मैंने a माना है इसको इसके जगा a लिखेंगे equal to 4 यह जाए ठीक है अब क्या किज़े यह 4 है तो इसको 4 upon 1 कर लिए अब फिर यहां से cross multiply कीजिए तो 1 जो है 1 plus a square से into होगा तो 1 plus a ही square होगा equal to a जो है 4 से into होगा तो a into 4 4 हो जाएगा यह आपको समझ मैं है अच्छा अब क्या करेंगे इसका sign क्या है plus 4 a को हम इधर side लिखाएंगे LHS side में ठीक है plus 4 इधर आएगा तो minus 4 हो जाएगा equal to 0 ठीक है अब देखे हम क्या करेंगे यह जो a square इसको पहले लिखेंगे उसके बाद यह minus 4 है इसके बाद लिखेंगे और यह 1 है जिसका sign plus 1 है इसको last में लिखेंगे यह आपको समझ में आया तो आप देख सकते हैं यह a quadratic equation बना देखें क्या बना है यह हमारा क्या है a square minus 4 a plus 1 यह हमारा क्या है quadratic equation है तो यह quadratic equation है तो quadratic equation में हमको यहाँ पर a की value find करनी है क्या find करनी है a की value find करेंगे ठीक है तो a की value कैसे find करेंगे तो हम quadratic formula के help से इसको solve करेंगे तो quadratic formula के help से जो a की value निकले की वो होगी a is equal to minus b plus b square minus 4ac upon 2a, ठीक है, तो अब यहाँ पर यह जो capital a, capital b और capital c, इसकी value कैसे पढ़ा चलेगी, तो देखें, direct में बता रहें, capital a की value क्या होगी, यहाँ बे देखें, यह a square है, इसके साथ क्या number in 2 है, 1 तो सब के साथ in 2 रहता है, त अब capital b की value क्या होगी, तो यहाँ देखें, इस a के साथ, क्या number in 2 है, minus 4, sign के साथ लेखना है, तो minus 4 इसकी value होगी, capital c की value क्या होगी, तो यह देखें, यह है, plus 1, तो sign के साथ लेना है, तो plus 1 है, तो plus लेखने की ज़रूत नहीं है, तो c की value 1 होगी, तो capital a, capital b, capital c की value मिल तो चलिए अब A की value निकाले, A sql2 यह क्या है, minus B, तो minus capital B की value क्या है, minus 4, तो इसको bracket में लिखेंगे, फिर क्या है, plus minus, under root, यह क्या है, B sql2, तो B की value क्या है, minus 4, अब इस पे square लगा है, तो square लगा, यह minus 4 into A, C, A की value कितनी है, 1, और C की value भी 1 है, ठीके, अब आपन, नीचे क्या है, 2A, तो 2 into A की value कितनी है, 1, यह आपको समझ में आया, ठीके, page उपर करते है, फिर देखिए, यह क्या हो जाएगा, A sql2, यह minus minus क्या हो जाएगा, plus, minus, under root, यह minus 4 का whole इसका, तो minus को दो बर into करेंगा, minus, minus, plus 4 को दो बर into करेंगे, तो 4 for 16, minus, इसको into करेंगे, तो 4 आएगा, upon 2, यह आपको समझ में, इक्वल to, 4 plus minus, 16 में से आप 4 minus करेंगे, तो आपका क्या है, 12 आएगा, root 12 आएगा, 16 में से 4 minus करेंगे, तो upon 2, ठीके, तो A sql2, 4 plus minus, अब यह रूट 12, इसको आगा हम प्राइम फक्टराजिशन करेंगे, तो 2 into 2 into 3, यह होगा, upon 2, यह आपको समझ में, इक्वल to, तो 4 plus minus, अब देखी, यहाँ पर क्या है, यह 2 है, यह 2 पेर बनना है, तो 2 बाहर आजाएगा, 3 क्या है, सिंगल है, तो यह root के अंदर रहेगा, upon, क्या है, 2 है, यह आपको समझ में आया, मैं page उपर कर रही हूँ, उसके बाद देखी, क्या करेंगी, यह हो गया, A sql2, अब यह 4, जो है, इस 4 को हम 2 into 2 ली सकते हैं, पिर यह क्या है, plus minus, और यह क्या है, 2 है, और यह root 3 है, इनके बीच में क्या है, into का साइन है, ठीक है, upon 2, ठीक है, अब plus minus के दोनों साइट, क्या common दिख रहे हैं, आप देख सकते हैं, कि 2 यहाँ भी है, 2 यहाँ भी है, तो common निकाली यह 2 बाहर, तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा, यह 2 बचेगा, फिर यह plus minus, और यह 2 बाहर चलागा, यहाँ क्या बचेगा, root 3 बचेगा, upon, और नीचे क्या है, 2 है, अब 2 और यह bracket के अंदर, इसके अंदर है, into का साइन, तो यह 2 और यह 2 कैंसल, तो क्या आ रहा है, 2 plus minus root 3, तो हमारे पास A की value क्या आई, हमारे पास A की value आई है, वो आई है, 2 plus minus root 3, तो मैंने बता दिया, कि quadratic equation है, तो यहाँ से देखे, दो value कैसे निकलेगी, यहाँ देखे, बीच में plus minus है, तो एक बार A की value अब plus मिलेज़, 2 minus root 3 का पावर x यहाँ था, और हमने क्या निकाला था, शुरू में क्या निकाला था, कि जो 2 plus root 3 है, वो किसके बराबर था, 1 upon 2 minus root 3, ठीक है, तो इन दोनों को आप यहाँ पर, ऐस तरीके से लिख लीज़े, ठीक है, तो हमारे पास A की value आगई है, यहाँ से हमें x की value एक मिलेगी, तो इसको पहले solve करते हैं, तो देखें यहाँ पर, मैं आपको दिखा दूँ, कि हमने 2 plus root 3, किसके बराबर हम लेकर आये थे, यहाँ आप देख सकते हैं, कि जो 2 plus root 3 है, वो किसके बराबर है, 1 upon 2 minus root 3, तो इस 2 plus root 3 की जगा, यह तो A की value हमने यहाँ लिख दी, यह वाला 2 plus root 3, लेकिन 2 plus root 3 हम किसके बराबर किये थे, 2-root 3 लिख सकते हैं ना इसकी जगह लिख दिया equal to और यह क्या है 2-root 3 का power x यह आपको समझ में आया अच्छा अब देखिए यह हो जागा 1 upon 2-root 3 इस पे हम whole packet लगा कि अगर power 1 लगा दे power तो 1 सभी में लगा रहेगा तो 2-root 3 का power 1 लिखे चाहे 2-root 3 लिखे दोनों तो बराबर है तो just मैंने क्या कि 2-root 3 में whole packet लगा कि यह power 1 लगा दिया ठीक है equal to यह क्या है 2-root 3 का power x यह आपको समझ में आ रहा है मैं page उपर करती हूँ ठीक है तो अब देखिए यहाँ पर आपने power and explanation पढ़ा होगा यह हो जागा x का power minus 1 तो यहाँ पर इस पूरे को आप x मानिए 2-root 3 को और यहाँ पर m की जगा क्या है 1 तो compare करेंगे तो उस रिसाब से हमारा क्या हो जागा 2-root 3 2-root 3 जब उपर जागा तो यह power negative हो जागा यह निकि अभी तो plus 1 है denominator में लेकिन numerator में जाएगा तो यह power minus 1 हो जागा यह आपको समझ में आया ज़स्ट यही वाला formula लगा रहे है ठीक है equal to यह क्या है 2-root 3 का power x ठीक है अब यहाँ पर देखिए power and explanation का formula क्या यूज होगा यहाँ एक्स का power m है और यहाँ पर क्या है x का power n आप यहाँ equal to के दूनों साइड देखिए base दूनों का same है और तो base same है और power क्या है m और n लगावा है दूनों पर base same है तो अगर equal to के दूनों साइड base same है तो power आपस में equal हो जाते है यानि कि m is equal to n तो यहाँ पर भी देखिए equal to के दोनों side आपको दिख रहा होगा कि base क्या है यह हमारा base ही तो है 2 minus root 3 यह क्या है 2 minus root 3 base है ना तो आप देशेते हैं दोनों side base same है तो power आपस में equal हो जाएंगे यानि कि minus 1 equal to x और x is equal to minus 1 तो एक value हमें x की value क्या मिली अब हम a की value क्या लेकर चलेंगे 2 minus root 3 ठीक है यह लेकर चलेंगे 2 when a is equal to 2 minus root 3 ठीक है यह लेकर चलेंगे और हमने let a को क्या मना था let a is equal to 2 minus root 3 का power x यह हमने माना था ठीक है यह लेटटा दीजे तो a की value अब हम क्या रख रहे है 2 minus root 3, तो इस एक की जगह क्या रखेंगे, 2 minus root 3, equal to, और यह क्या है, 2 minus root 3 का power x, ठीक है, यह समझ मैं, अच्छा, यह जो 2 minus root 3, इसमें हम whole packet लगा कि, अगर 1 लगा दें, तो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं, ठीक है, वो तो नहीं होगा, 2 minus root 3 के ही ब्राबर होगा, तो अब देखिए, फिर वहीं, जो पिछले step में मैंने क्या होता था, बेस सेम रहेगा, तो आप यहां देख सकते है, 2 minus root 3, यहां भी है, बेस, यहां पर भी बेस सेम है, तो आपस में power equal हो जाएंगे, तो 1 is called to x, और बोलिए, x is called to 1, तो हमारे पस x की 2 values आगई, एक क्या है, x की value minus 1, और दूसरा क्या है, x की value 1 आई भी है, ठीक है, तो यह x की 2 values आगई है, अब हम check करके भी देख लेते हैं, तो हमारा जो question था, हो क्या था हमारा, मैं page नीचे करके दिखा दू, हमारा question क्या था, देकि हमारा question था, हाँ, यह हमारा question है, क्या है, हमारा 2 plus root 3 का power x plus 2 minus root 3 का power x is equal to 4, तो check करना है, question हमें यहाँ पर लिख लो, question हमारा क्या है, 2 plus root 3 का power x plus 2 minus root 3 का power x equal to 4, और हमारे पास x की value क्या आई है, 1, और x की value क्या आई है minus और नहीं दो values आई है तो check करके देख लेते हैं कि यह values जो x की आई है सही है कि नहीं तो कैसे check करेंगे हम यहाँ पर हमारा यह क्या है यह पूरा LHS है तो इस LHS को हम लेके चलते हैं LHS में हम x की value लखेंगे LHS क्या है 2 प्लस root 3 का power x प्लस 2 माइनस root 3 का power x यह है और इसमें यहाँ पर x की value लखेंगे और यह किसके बराबर आना चाहिए RHS यानि 4 के बराबर आ जागा तो हमारा यह x की जो value है वो सही आई तो चलिए 2 प्लस root 3 अब पहले हम x की value क्या रखेंगे 1 रखेंगे तो यहाँ पर x की जगह 1 रखेंगे प्लस 2 माइनस root 3 और यहाँ पर x की जगह क्या रखेंगे 1 रखेंगे तो 2 प्लस root 3 का power 1 तो 2 प्लस root 3 के ही बराबर आएगा ठीक है प्लस यहाँ पर भी देखिए इसका power 1 है तो यह तो इतने ही की बराबर रहेगा ठीक है तो यह root 3 यह root 3 cancel तो यह 2 और यह 2 आपस में किस के बराबर हो गए 4 के बराबर हो गए तो आगे है ना RHS के बराबर यानि कि LHS में X के value रखे है तो RHS के बराबर आगे है इसके मतलब X is called to 1 जो है हमारा यह जो value आई है सही आई है अब हम चेक करते है X के value minus 1 कि इसको रखने पर RHS के बराबर आता है कि नहीं तो अब हम X के value क्या लेके चलेंगे X is called to minus 1 हमारा LHS क्या है यहाँ पर LHS है हमारा 2 plus root 3 power X लगावा है ठीक है plus 2 minus root 3 power क्या है X है ठीक है तो यहाँ पर मैंने क्या बता है X के value minus 1 रखेंगे तो देखिए 2 plus root 3 इसका power क्या है minus 1 तो ऐसे रख दीजिए plus यह क्या है 2 minus root 3 और यहाँ पर power क्या है minus 1 ठीक है तो यहाँ पर देखिए 2 plus root 3 का power minus 1 है तो यहाँ पर अपने power and exponent का यह formula यूज होगा कि अगर X का power minus M है यहाँ पर देखिए base X है X के जगा कुछ भी हो सकता है और इसका power क्या है negative है minus M तो यह positive काप होगा जब हम इसको 1 upon में कर देखिए तो यह power जो है positive हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए 2 plus root 3 क्या है इसको X मानिए इसको इस पूरे को X मानिए और minus 1 को यह क्या है minus 1 जो है आपका यह जो इसको minus M मानिए इसको ठीक है इसको क्या मानिए यह minus M मानिए minus 1 को तो यह साब से हम इसका जब उसको 1 upon में कर देंगे तो 2 plus root 3 और यह जो minus 1 power है यह positive हो जाएगा ना अगर यह formula लगा है तो power and exponent का ठीक है प्लस यहाँ पर भी 2 minus root 3 है whole bracket लगा के power negative है तो यह power positive का होगा जब हम 1 इसको 2 minus root 3 को upon मिले जाएगे ना तो यह upon में जब जाएगा तो यह minus 1 जो है positive हो जाएगा प्लस हो जाएगा ठीक है तो यहाँ plus लखने के ज़रूरत नहीं यह आपको समझ में आ गया तो यहाँ page में उपर करती हूँ तो यह क्या हो जाएगा 1 upon 2 plus root 3 का power 1 तो यह किसके बराबर होगा 2 plus root 3 के ही बराबर होगा plus 1 upon 2 minus root 3 इस पर whole bracket लगा power 1 है तो यह भी इतने के ही बराबर होगा यह आपको समझ में आ रहा है ठीक है मैं page उपर करती हूँ ठीक है तो अब हम क्या करेंगे इनका LCM ले लेते हैं भई इसका LCM लेते हैं तो डिनामेटर में क्या होगा यह आएगा हमारा 2 plus root 3 और 2 minus root 3 यहीं तो आएगा ना डिनामेटर में अब cross multiply कीजिए तो 2 minus root 3 1 से 2 होगा तो कितना आएगा इतना ही आएगा फिर यह plus लगाईए अब इस पूरे term को इससे into कीजिए 1 से तो 2 plus root 3 को 1 से into करेंगे तो यह इतना ही आएगा तो यह root 3 cancel ठीक है equal to यह 2 और यह 2 4 हो गया upon और मैंने इसका product आपको पहले ही बता दिया कि यह हमारा 2 plus root 3 और 2 minus root 3 किसके format में A plus B, A minus B के format में मैंने शुरू में इसको explain करके बता दिया है तो यहाँ पर A square minus B square का formula लाएगा तो A square हमारा यहाँ A क्या है 2 है तो A square यहनि कि 2 का whole square minus B, B हमारा क्या है root 3 तो B square root 3 का whole square ठीक है यह RHS के बराबर आगे है तो LHS और RHS हमारा बराबर हो गया इसका मतलब X की value जो minus 1 है वो सही है तो यहाँ पर हमारी X की क्या-क्या value आई है 1 और दूसरी की आई है minus 1 और हमने यहाँ चेक करके भी आपको दिखा दिया तो अमिद है आपको यह कुशन अच्छे समझ में आ गया होगा